करीमी कस्टट बनाने के लिए यह मैंने आदा किलो फुल फैट डूद ले लिया है में चूला उन करते हूं और साथ ही मैं यह पांच चमच यह वाला चोटा चमच यह मैंने पांच चमच चीनी ले लिए जब तक यह उबलता है तो मैं वेट करती हूं उबल जाए तो फिर आपको भी पाती हूं जब तक दूद हुमारा बॉयल होता है तो उसमें मैं जली बना लेती हूं तक तक यह डेड़ कप पाली है उसको बॉयल कर लेती हूं यह देखे दूद अच्छी तरह पक चुका है अभी मैं इसमें कस्ता डाल दूँगी इस तरह मैंने यह तीन चमच ले ली है यह बॉल में डाल लिया है तभी इसमें दूद चामिल करूँगी अब मैं इसको अच्छी तरह मिक्स कर लेती हूं इसको इस तरह एक बार हिला लें क्योंकि नीचे बैठ चाता है तो मैं इस चमच हिलाती जाओंगी तो इस तरह थोड़ दोड़ा इसनमाल करूँगी इसमें डालते जाएं और चमच हिलाते जाएं पूले आच मैंने बिल्कुल हलकी रखी थी एक टीन मिनट के लिए यह मैंने इस तरह ट्यार कर लिए है इस गाड़ा हो चूका है अब बिजूला ओफ कर दींचे ठंड़ा तरह मैं अच्छी तरह वाइल कर लिए जूला ओफ करती हूं इसको मैं बर्तनों में ट्रासफर कर देती हूं पानी को यह पानी में इस तरह दो से तीन बर्तन में डाल देती हूं कि मैंने तीन कलर बनाने है तो तीन बर्तन में डालूंगी जैली के इस तरह मैंने यह इस तरह दो दो चमच ले लिए हैं हर कलर के तो मैं बेस में शामिल करूँगी यह इसमें शामिल करूँगी उनको अच्छी तरह मिक्स कर लूँगी इसको मिक्स करके इसको मैं थोड़ा ठंडा होने दूँगी फिर मैं इसे फ्रीज में रखूँगी तीनो कलर मैंने इस तरह मिक्स कर ली हैं अभी थोड़े से यह रोम तंप्रेचर पर आ जाए तो फिर मैं इसे फ्रीज में रख दूँगी यह सेट हो जाएगी बस 15 मिंट में सेट हो जाएगी तो फिर मैं आपको दिखाती हूं कस्टड में इस बॉल में ट्रांसफर करती हूं चार चमच में इसमें करीम डाल रही हूं और इसको मैं अच्छी तरह मिक्स कर लूँगी करीम मैं इसमें मिक्स कर लिए अब यह सेव को चील के मैंने दो सेव ले लिए इनको चील के छोट चोटे में इपीस काट लिए आपकी मर्जी है आप इससे बड़े भी काट सकते हैं यह मैं इसमें शामिल कर दूँगी यह थोड़ी से मैं किश्मिर डाल रही हूं एक सेव यह मैंने छीला नहीं है यह वैसे डाल रही हूं यह तीन कुझूरे मैंने इस तरह बरीक-बरीक काट लिए यह इसमें शामिल कर रही हूं यह थोड़ा फ्रूट कॉप्टेड है यह इसमें शामिल करूँगी इससे अच्छी तरह मिक्स कर लेते हूं यह जेली है हमारी सेट हो चुकी है तभी मैं इसे काट लेती हूं है यह आपका दिल चाहे तो आप बड़े बड़े काच सकते हैं चोचए का सकते मैं इस तरह काच रही हूं के इसको मैं निकाल के इस तरह कि आढा़ में डाल दूंगी यह कस्टर में रॉभाल में ट्रांसफर करूँगी यह थोड़ा सा पीस्ता और बदाम इस पर डाल देती हूं अगर यह वीडियो आप लोग अच्छी लगे ते इसे लाइक करें शेयर करें मेरे चैनल सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को जरूर प्रेस करें कि हमारी हर आनेवल नई वीडियो आप तक पहुंच सकें हुआता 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 हुआ हुआता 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 हुआत